आप सभी का आपका अपना YouTube channel DS teaching centre पर स्वागत है। आइए आप लोगों के लिए आज Biology के महत्वपूर्ण प्रश्न आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने जा रहे हैं। जो भी बिहार पुलिस वाले बच्चे हैं, जो भी बिहार पुलिस हैं और बीपीएससी टीचर हैं, उसके बाद जो एएनएम जीएनएम वाले, जो भी पोस्ट बीएससी नर्सिंग वाले जो भी बच्चे हैं, जो Biology के चाहेता हैं, जिनको Biology में इंटरेस्ट है, वैसे बच्चों के लिए जो है आज हम आप लोगों के लिए 15 प्रश्न लाए हैं जो आप लोग इस वीडियो में देखेंगे। सबसे पहला प्रश्न है, मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट लंबी होती है? तो मानव की जो पाचन नली होती है वह लगभग 32 फीट लंबी होती है। कितना फीट लंबी होती है? वह लगभग 32 फीट लंबी होती है दोस्तों। उसके बाद हम लोग चलेंगे अगला प्रश्न पर। मनुष्य में पाचन की क्रिया जो प्रारंभ होती है वह कहाँ से प्रारंभ होती है? तो मनुष्य में भोजन का पाचन जो है मुख से प्रारंभ होना शुरू हो जाता है। अगला प्रश्न आप लोगों के लिए शानदार है स्क्रीन पर। मनुष्य में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? अगर आप भोजन खाते हैं तो भोजन तो पचना भी चाहिए, तो वह भोजन पच जाता है किस आंत में? तो पूरी तरह से छोटी आंत में। कहाँ पचता है? छोटी आंत में वह भोजन पच जाती है। अगला प्रश्न आप लोगों के लिए जो है, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? मनुष्य के जीवन काल में जो है बीस दांत, बीस दांत जो होते हैं वह दो बार विकसित होते हैं, जिसको जो है हम लोग टेम्प्रोरी टीथ कहते हैं, जो बच्चे में होता है। इसी को हम लोग दूसरे शब्द में दूध का दांत भी कहते हैं। अस्थियों एवं पेशियों के को आपस में जोड़ता है तो उसे क्या कहते हैं? उसे टेंडन कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? टेंडन कहते हैं। जब अस्थियों और अस्थियों को आपस में जोड़ता है तो उसे लिगामेंट्स कहते हैं। अगला प्रश्न है, अस्थियों में कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में, हड्डियों में जो है कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में रहता है? आ, हड्डी जो होता है उसमें जो है हम लोग के हड्डी में वह कैल्शियम फास्फेट सबसे ज़्यादा मात्रा में होता है दोस्तों।
अगला प्रश्न आप लोगों के लिए प्रस्तुत है आ, स्क्रीन पर। वृद्धा अवस्था में मनुष्य की हड्डी क्यों कमजोर हो जाती है? बुढ़ापा जब आता है तो मनुष्य का हड्डी कमजोर हो जाता है। कारण क्या है कि उसमें कैल्शियम की कमी हो जाती है, इसीलिए बुढ़ापा में हड्डी कमजोर हो जाती है। आगे प्रश्न है आठवां नंबर, दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व क्या है? तो दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व जो है वह कैल्शियम फास्फेट है। क्या है? कैल्शियम फास्फेट है। अगला प्रश्न, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? मानव शरीर की जो है सबसे लंबी हड्डी जो होती है वह जांघ की हड्डी होती है। कहाँ की हड्डी? जांघ की हड्डी होती है लंबी हड्डी। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने है, टीबिया नामक हड्डी पाई जाती है। टीबिया नामक हड्डी जो पाई जाती है वह टीबिया नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है? टांग में पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है? टांग में पाई जाती है टीबिया नामक हड्डी। टीबिया नामक हड्डी टांग में पाई जाती है। मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी कैसी होती है? मनुष्य की शरीर में जो है पैर की हड्डी जो है ये संधड़ी होती है। कैसी होती है? संधड़ी होती है। ह्यूमस अब अस्थि कहाँ पाई जाती है? ह्यूमस अस्थि कहाँ पाई जाती है? यह प्रश्न आप लोगों के लिए है। इस प्रश्नों का उत्तर ये आप लोग कमेंट बॉक्स में दें। अगला प्रश्न आप लोगों के सामने जो है, निम्न में कौन सा मानव के पैर की हड्डी है? मानव शरीर के पैर का हड्डी जो है वह टीबिया है। कौन सा है? वह टीबिया हड्डी जो है मानव शरीर का में पैर की हड्डी है। अगला प्रश्न है, मनुष्य शरीर की या मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी जो है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी फीमर हड्डी है और छोटा हड्डी जो है स्टेपीज होता है फीमर हड्डी। उसके बाद अगला प्रश्न और लास्ट प्रश्न जो है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी जो है वह स्टेपिस है, जिसको स्टेपीज बोले या स्टेपिस कहें। आप लोगों के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.